तो दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel garden care tips में। तो दोस्तों आज मैं बात करूंगा Areca palm के पौधे की केयर के बारे में। अगर Areca palm के पौधे की पत्तियां पीली पड़ जाती हैं, पत्तियों के ऊपर ब्राउन और ब्लैक कलर के जो स्पॉट्स हैं, जो धब्बे हैं, आना स्टार्ट हो जाते हैं, या फिर आगे से जो पत्तियां हैं वो सूखना स्टार्ट हो जाती हैं, आपका पौधा हरा भरा bushy नहीं रहता, तो आप क्या फर्टिलाइज़र दें, किस तरीके से अपने पौधे की केयर करें, आज मैं आपको अपना जो एक्सपीरियंस है वो आपके साथ शेयर करने वाला हूं, जिससे आपके पौधे Green भी रहेंगे और बहुत जल्दी bushy भी होना स्टार्ट हो जाएंगे।
तो दोस्तों सबसे पहले नंबर पर मैं बात करूंगा Areca palm के लिए गमले का साइज़ क्या होना चाहिए। आप बिल्कुल छोटा सा गमला ले लेते हैं, उसमें Areca palm का पौधा लगाते हैं जो अच्छे से ग्रोथ नहीं करता, जिसकी पत्तियां पीली पड़ना स्टार्ट हो जाती हैं और पौधा ख़राब हो जाता है। तो गमले का साइज़ कम से कम 12 इंच और बड़े से बड़ा आप 16 इंच से 18 इंच का ले सकते हैं, जिसमें पौधा अच्छी ग्रोथ करेगा। तो आपने Areca palm के पौधे को लगाने के लिए जो मिट्टी है वो किस तरीके की बनानी है, मिट्टी अच्छी Gardening सॉइल जो नॉर्मल सॉइल होती है आपने वही रखनी है। और साथ में आपने क्या करना है कि जो गोबर की खाद है आप 70% मिट्टी और 30% जो गोबर की खाद है वो मिला लीजिए। दोस्तों स्टार्टिंग में ही जो न्यूट्रिशन है वो अपने पौधे को मिलना स्टार्ट हो जाएंगे और जो पौधा है वो अच्छी ग्रोथ करना स्टार्ट कर देगा। तो अब मैं दूसरे नंबर पर बात कर लेता हूँ।
तो दोस्तों जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि जो Areca palm के पौधे की पत्तियां हैं वो पीली पड़ जाती हैं, या फिर पत्तियों के ऊपर ब्लैक और ब्राउन कलर के स्पॉट्स जो धब्बे हैं वो आना स्टार्ट हो जाते हैं, या फिर जो पत्तियां हैं वो आगे से जो है सूखना स्टार्ट कर देती हैं। तो दोस्तों क्या रीज़न होता है, क्यों सूखती हैं पत्तियां, क्यों Areca palm के पौधे की जो लुक है वो ख़राब हो जाती है, क्यों पौधा जो है वो हरा भरा नहीं रहता। तो दोस्तों अभी मैं जो आपको बताने वाला हूं आप पूरे ध्यान से सुनिए और अपने पौधे के ऊपर अप्लाई कीजिए। तो सबसे पहले तो आपने अपने Areca palm के पौधे को इंडोर रखना है। अगर आप बाहर बालकनी में रखना चाहते हैं तो आप Green नेट ज़रूर लगाएं ताकि जो डायरेक्ट जो धूप है वो आपके पौधे के ऊपर ना पड़े। और दूसरा जो पानी है वो आपने ज़्यादा ओवर नहीं देना। ज़्यादा ओवर वाटरिंग करने से भी जो Areca palm के पौधे की पत्तियां हैं वो ख़राब होना स्टार्ट हो जाती हैं। और दोस्तों जो पत्तियों के ऊपर ब्लैक और ब्राउन कलर के स्पॉट्स आते हैं वो फंगस के कारण आते हैं, फंगस पैदा हो जाती है तो आना स्टार्ट हो जाते हैं। और दूसरा ज़्यादा पानी देने से जो न्यू स्टिक्स निकलती हैं Areca palm की वो भी जो है वो पीली पड़नी स्टार्ट हो जाती हैं। आपने देखा होगा कि नीचे से ही जो स्टिक्स निकलती हैं वो पीली पड़ना स्टार्ट हो जाती हैं, लेकिन मेरे पौधे की जो स्टिक्स हैं वो पूरी तरह से Green है। और एक और जो मेन रीज़न रहता है कि गर्मी आने के समय ही जो पौधे की पत्तियां हैं वो सूखना स्टार्ट हो जाती हैं, वो आगे से जो पत्तियां हैं वो सूखती रहती हैं। तो दोस्तों वो होता है कि जो हवा में नमी होती है वो गर्मी के मौसम में बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। और Areca palm एक ऐसा पौधा है जिसे ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा पसंद है, जिसे हवा में नमी चाहिए। अगर हवा में नमी नहीं होगी तो आपके पौधे की पत्तियां सूखना स्टार्ट हो जाएंगी। तो दोस्तों नमी की जो कमी है उसे पूरा करने के लिए ह्यूमिडिटी आपने बनाकर रखनी है। तो आप हफ्ते में 2 बार सावर से आप जो पानी है ऊपर से ज़रूर दें, जिससे दोस्तों पत्तियों में चमक रहेगी, पत्तियां ग्रीन रहेंगी और पौधा देखने में आपका जो है वो फ्रेश नज़र आएगा। तो दोस्तों ह्यूमिडिटी आपने बनाकर रखनी है, हवा में नमी ज़रूरी है, आप उसी जगह रखें तो आपका पौधा बिल्कुल ख़राब नहीं होगा और आगे से जो पत्तियां हैं वो भी नहीं सूखेंगी। और अगर आप अपने पौधे को इंडोर भी रखते हैं, आप नमी भी बनाकर रखते हैं, ह्यूमिडिटी है जो वो बनी रहती है, तो फिर भी आपका पौधा अच्छे से ग्रोथ नहीं करता। जैसे आप नर्सरी में Green bushy प्लांट्स देखते हैं Areca palm के, उसी तरीके के आपके जो पौधे हैं वो नहीं बनते। तो दोस्तों वो कहीं ना कहीं कमी रहती है फर्टिलाइज़र की। तो दोस्तों आपने अपने Areca palm के पौधे को फर्टिलाइज़र क्या देना है? वैसे तो दोस्तों टोटली जो न्यूट्रिशन होते हैं वो पौधे को चाहिए, लेकिन Areca palm के पौधे को नाइट्रोजन की ज़्यादा ज़रूरत होती है, जिससे जो पत्तियां Areca palm की वो ज़्यादा ग्रीन रहती हैं। तो Areca palm के पौधे को वही फर्टिलाइज़र देना चाहिए जिसमें नाइट्रोजन और फास्फोरस की मात्रा ज़्यादा हो। तो Areca palm के पौधे में आपने एन पी के जो है वो फर्टिलाइज़र देना है। दोस्तों एन पी के अगर उन्नीस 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 मिलती है तो आप वो ले लीजिए, अगर आपको बीस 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 मिलती है तो आप वो भी ले सकते हैं। तो आपने दोस्तों आधा चम्मच जो है वो एन पी के का लेना है। एन पी के में नाइट्रोजन, पोटाशियम और फास्फोरस की जो मात्रा है वो बहुत ज़्यादा होती है। तो दूसरा जो फर्टिलाइज़र आपने लेना है वो है D A P. D A P diammonium. दोस्तों इसमें भी नाइट्रोजन और फास्फोरस की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, जिससे पौधा बहुत अच्छी ग्रोथ करता है और पौधे की जो पत्तियां हैं वो बिल्कुल ग्रीन रहती हैं। तो दोस्तों डी ए पी के इस तरीके से आपको दाने मिलेंगे, आप बारह इंची पॉट में दस से बारह दाने जो है वो डाल सकते हैं। तो जो हम तीसरा फर्टिलाइज़र देंगे अपने Areca palm के पौधे को वो है वर्मी कंपोस्ट। दोस्तों जो वर्मी कंपोस्ट है उसमें बहुत सारे न्यूट्रिशन होते हैं जो आपके पौधे को चाहिए। तो आप दो से तीन चम्मच बारह इंची पॉट में जो है वो वर्मी कंपोस्ट के दे सकते हैं। तो दोस्तों बात आती है कि जो ये फर्टिलाइज़र है वो आपने देना किस तरीके से है। तो सबसे पहले जो मिट्टी है आपके गमले के अंदर आपने उसे एक से डेढ़ इंच जो है वो साइड पे हटा लेना है। साइड पे हटाने के बाद आपने जो फर्टिलाइज़र है वो फिर देना है। और दोस्तों जो सॉइल है, जो मिट्टी है वो बिल्कुल ड्राई होनी चाहिए। आप देख रहे हैं कि जो ये मिट्टी है इसमें थोड़ी सी नमी है क्योंकि मैंने सुबह ही पानी दिया था। तो इस तरीके से जो नमी है वो नहीं होनी चाहिए, मिट्टी बिल्कुल सूखी हुई होनी चाहिए, ड्राई होनी हुई चाहिए। तो आपने क्या करना है कि मिट्टी साइड पे हटाने के बाद जो ये तीनों फर्टिलाइज़र हैं वो आपने दे देने हैं, अच्छे से देने हैं आपने। और दोबारा से जो मिट्टी आपने साइड पे हटाई है उसे ऊपर वापस मोड़ देना है। तो दोस्तों इस फर्टिलाइज़र का दस से पंद्रह दिन के बाद ही जो रिज़ल्ट है वो आपके सामने होगा। दोस्तों अच्छे जो न्यूट्रिशन चाहिए वो मिलेंगे, अच्छी मात्रा में नाइट्रोजन मिलेगा, फास्फोरस मिलेगा, तो आपका पौधा हेल्दी और ग्रीन और bushy बहुत जल्दी हो जाएगा। तो दोस्तों मैं बात कर लेता हूँ फंगस के बारे में, जो Areca palm के पौधे को फंगस लगती है। तो दोस्तों फंगस के लिए आपने क्या करना है कि जो अभी आप देख रहे हैं कि मेरे पास साइन एम एम जो है फोर्टी फाइव, साइन एम पैंतालीस, दोस्तों जो फंजीसाइड पाउडर है, दोस्तों, इस पाउडर को आपने क्या करना है कि इसका आधा चम्मच आधा चम्मच आप एक लीटर पानी में मिला लीजिए। दोस्तों, अच्छे से मिलाने के बाद आपने इसकी जो स्प्रे है वो अपने टोटली प्लांट्स के ऊपर आप जो है वो कर सकते हैं। Areca palm के अलावा और भी जो आपके पास इंडोर आउटडोर प्लांट्स हैं, आप उनके ऊपर भी इस एम पैंतालीस की जो ये पाउडर है, जो फंजीसाइड पाउडर है, इसकी आप जो स्प्रे है वो कर सकते हैं। इससे दोस्तों जो आपके पौधे की पत्तियों के ऊपर ब्लैक और ब्राउन कलर के स्पॉट्स आना स्टार्ट हो जाते हैं Areca palm के ऊपर, आपने देखा होगा, जहाँ पर पत्तियाँ ख़राब होनी स्टार्ट हो जाती हैं, जहाँ पर नीचे जड़ से आपने देखा होगा कि जो Areca palm की स्टिक्स निकलती हैं वो ख़राब हो जाती हैं, नीचे मिट्टी में फंगस लग जाती है। तो दोस्तों टोटली जो बीमारियां लगती हैं ये सभी बीमारियों को हटाएगा और आपका पौधा हेल्दी रहेगा। मंथ में दो बार आप जो फंजीसाइड पाउडर की स्प्रे है वो अपने टोटली प्लांट्स के ऊपर कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं अपने Areca palm के पौधे की इसी तरह से केयर करता हूँ। जो मेरा एक्सपीरियंस था, जो मैं फर्टिलाइज़र देता हूँ, मैंने वही आपके साथ शेयर किया। तो टोटली नर्सरी में जितने भी कस्टमर आते हैं मैं सभी को इसी तरह से गाइड करता हूँ। तो लास्ट में आपको मैं बताना चाहता हूँ कि आप Areca palm के पौधे की जो मिट्टी है उसमें जो नमी है वो हमेशा बना कर रखें। तो दोस्तों अगर आपको आज की जानकारी अच्छी लगी तो आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो दोस्तों bye, take care, happy gardening.